एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने परिवार Accountingguru में। जय श्री महाकाल। क्या हालचाल है आप लोगों के? और आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और प्रीवियस वाला जो हमारा लेक्चर था उसको आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा, क्योंकि आपने भाई जो जो बढ़िया बढ़िया कमेंट किया था कि सर आ गया है, आ गया है, बड़ी अच्छी बात है कि आप सबको आने लगा है। तो अगर हम लास्ट क्लास की बात करें बेटा जी, तो लास्ट क्लास में हमने आपको गारंटी वाला पॉइंट आपका कवर कराया था, जिसमें मैंने आपको फर्म गारंटी और आपका इंडिविजुअल गारंटी इन सब के बारे में हमने चर्चा की थी। तो अच्छा, फर्म गारंटी में आपने ये देखा था कि जितने भी आपके पार्टनर होते हैं वो सब मिलकर गारंटी देते हैं, और इंडिविजुअल गारंटी में आपका कोई भी एक पर्सन आपका गारंटी देता है। और जैसे अगर इस क्वेश्चन की हम बात करें जो कि आपका 18.18 पे क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 8, तो जिसमें आपने देखा था कि guarantee given by the firm, guarantee by given by the A, guarantee given by the A and B equally, तो इन सबको लेकर हम इन सब का ये जो क्वेश्चन है ये सब हमने आपको प्रीवियस क्लास में करा दिया है। अरे सर, हमने प्रीवियस क्लास तो देखा ही नहीं है। ये तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, अगर आपने प्रीवियस क्लास नहीं देखा है तो टेंशन क्यों लेने का। तो आप एक काम करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को क्लिक करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके जो आपका अकाउंटिंग वाली प्लेलिस्ट है उस पर आप क्लिक करो, आपको प्रीवियस का पूरा का पूरा, सिर्फ एक नहीं, एक नहीं, जितना भी अभी तक हमने आपको पढ़ाया है वो सब आपको मिल जाएगा। कंपनी Account भी मिल जाएगा, पार्टनरशिप भी मिल जाएगा, यूनिट वन के जितने भी चैप्टर वन के जितनी भी छः के छः यूनिट हैं उन सब के लेक्चर आपको मिल जाएंगे। और कंटिन्यूअस मैं आपको डेढ़ डेढ़ क्या दो महीने से कंटिन्यूअस आप लोगों के लिए भी मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर इसके आगे आज हम क्या चर्चा करते हैं। आज की क्लास में जो भी आपके बचे कुचे क्वेश्चन हैं, आपके मॉड्यूल के जो भी कुछ बचे कुचे क्वेश्चन हैं वो हम क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा, इससे क्या होगा सर? इससे क्या होगा बेटा? इससे कॉन्फिडेंस हमारा बढ़ेगा। इससे हमें ये होगा कि भैया हमको आ रहा है। जब हम आईसीएआई का मॉड्यूल सॉल्व ले रहे हैं, मेरी बात ध्यान से सुनिए, जब हम आईसीएआई का मॉड्यूल सॉल्व कर ले रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि क्या हम आईसीएआई के द्वारा पेपर को नहीं सॉल्व कर लेंगे? बताओ ज़रा, सॉल्व कर लेंगे ना, तो फिर टेंशन ही क्यों लेने का यार, ठीक है। देखो, आप कोई भी किताब से पढ़ो, लेकिन किसी भी किताब को आप पढ़ने के साथ साथ ना इन मॉड्यूल को भी आप सॉल्व करो। मैं आपको पहले भी बताया हूँ और आखिरी भी अभी भी बता रहा हूँ कि क्वेश्चन फंसते हैं यहाँ से, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन फंसते हैं। चलो फिर, तो ये आपका गारंटी वाला टॉपिक था जो कि हम लोगों ने कल ही सॉल्व कर लिया है। अब आज की क्लास में हम क्या क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, देखिए ज़रा।
इलस्ट्रेशन नंबर फाइव को देखते हैं हम, आपकी स्क्रीन पे है इलस्ट्रेशन नंबर फाइव। देखिए क्या कहता है कि दो पार्टनर हैं, ए बी सी दो पार्टनर हैं, इनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो आपका क्या है, यहाँ से पढ़िए, एक मिनट मैं हाईलाइट कर देता हूँ मेन मेन पॉइंट। कहता है ए बी सी आपके दो पार्टनर हैं, ये तो हाईलाइट के जगह ब्लैक ब्लैक होने लगा, एक मिनट रुकिए भाई, ठीक है, अरे पेज चल ही नहीं रहा है, एक मिनट रुको, इसको हम कट करके फिर से ज्वाइन कर लें, फिर क्या दिक्कत है। तब तक आप लोग अपनी अपनी किताब से मॉड्यूल ओपन करिए बेटा जल्दी से। अच्छा, <clears throat> चाय पीते पीते एक शेर याद आ गया, और ये शेर मेरा नहीं है, मैं पहले बता रहा हूँ, तो आप लोग ये कमेंट मत करना कि सर आपने किसी का शेर चुराया है। हाँ, मैं पहले ही बता रहा हूँ। एक शेर था Instagram पे मैंने सुना था कि आ, एक कप टी तुमने मुझे दी, मैंने उसको पी, चलो ही ही ही। <laughs> ठीक है, तो ज़्यादा ही ही हो गया, अब डायरेक्ट सवाल पे आते हैं। अच्छा, राम रहीम वाला सवाल हमारा हो चुका था ना, राम रहीम हो चुका था, इलस्ट्रेशन नंबर ये भी हो चुका था हमारा, क्वेश्चन नंबर एट भी हो चुका था जो कि कल ही सॉल्व किया था हमने। अब इलस्ट्रेशन नंबर, अच्छा ये हो चुका है यार, एट हो चुका है, नाइन देखेंगे, ठीक है। आरती भारती नाम भी यही यही है, ठीक है, ठीक है। देखो इसमें क्या क्वेश्चन कह रहा है, देखो बेटा ध्यान से समझो। कहता है कि तीन पार्टनर हैं, ए बी सी तीन पार्टनर हैं आपके, और इनका जो पार्ट प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो आपका क्या है, थ्री फोर थ्री है, ठीक है। फिर उसके बाद इन्होंने क्या किया कि एक अप्रैल 2019 को तीन लाख, पाँच लाख और दो लाख रुपया क्या किया आपका कैपिटल इन्वेस्ट किया। तीन लाख, दो लाख और आपका तीन लाख, पाँच लाख और दो लाख कैपिटल क्या किया आपका इन्वेस्ट किया। फिर उसके बाद आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि according to partnership deed C is entitled to salary of the fifteen thousand per month, यानी पंद्रह हज़ार इनको पर मंथ मिलेगा। अब मैंने आपको बताया था कि अगर पंद्रह हज़ार वो भी पर मंथ रहे तो क्या किया जाएगा, पंद्रह हज़ार गुणे क्या कर देंगे हम, बारह से गुणा कर देंगे ना, अभी तो आपका साल भर का डाटा आएगा कि नहीं आएगा, ज़रा जल्दी से बताइए। तो क्या करेंगे, सैलरी के केस में पंद्रह हज़ार गुणे बारह करेंगे तो ये आपका साल भर का डाटा आ गया। फिर कहता है interest on the opening capital is allowed twelve percent per annum. अच्छा एक बात बताओ, ये शब्द क्या लिखा है, interest on the opening capital, देख रहे हो कंफ्यूज कैसे कर रहा है। अरे आपको मैंने बताया ही है कि जो कैपिटल पे आप इंटरेस्ट निकालोगे वो ओपनिंग कैपिटल पे ही निकालोगे।
तो ये क्वेश्चन में ना भी लिखा होता तो भी हमको पता था कि नहीं पता था। लेकिन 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 बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जिनको पता ही नहीं रहता कि सर ये क्या है। अरे सर ये ओपनिंग कैपिटल क्या है? अरे भैया ओपनिंग कैपिटल <laughs> मतलब ये जो 3 लाख 2 लाख 5 लाख है ना, इसी को ओपनिंग कैपिटल कहते हैं। खाली कंफ्यूज करने के लिए वो आपको ऐसा देता है। ठीक, आगे क्या कहता है ये, आ, फिर कहता है ए को, आ, फिर आगे क्या लिखा है, A is entitled to rent of the 5000 per month of for the premises belonging to her and use the partnership business. ठीक है, ए को आप क्या दे रहे हो, रेंट दे रहे हो। क्यों? क्योंकि उसका आप, अ, प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे हो, उसका आप प्रॉपर्टी क्या कर रहे हो, यूज़ कर रहे हो। फिर कहता है no interest to be charge on the drawing, rent paid to the A and C, salary paid to the C was a debited और to the drawing account in the respectivity partner. A has a withdraw 10,000 per month from the, uh, 10,000 per month from the business. फिर कहता है कि profit of the firm is a year ended 31 March 2020 before interest on capital कितना है आपका 4,60,000 रुपया। लेकिन एक शब्द देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, कहता है कि the profit of the firm for the year ended 31 March 2020 before charging interest on capital. क्या यहाँ पे सैलरी के बारे में कुछ बोला है? क्या यहाँ पे रेंट के बारे में बोला है? तो अब क्या किया जाए सर, सैलरी घटाई जाए कि ना घटाई जाए, सर रेंट घटाया जाए कि ना घटाया जाए? सोच के जवाब दीजिएगा बेटा। सैलरी घटाया जाए कि ना घटाया जाए? अरे यार सिर्फ ये दे देते हैं ना, नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट दे देते तो हम सब घटाते। लेकिन यहाँ पे सिर्फ आपने कैपिटल, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को हाईलाइट किया है, बाकी what about the salary, what about the rent, इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है। दी गई है? आंसर है नहीं। लेकिन हाँ यहाँ पर एक चीज़ दी गई है, कहता है rent paid to Aarti and salary paid to Christy were debited to the drawing account of the respective partner. Of the respective partner मतलब इनको जो दिया वो लेकर चले गए, इनको जो दिया वो लेकर क्या हो गए, चले गए। ठीक है, मेरा क्या जा रहा है। उसके बाद भारती ने 10,000 रुपया पर मंथ पैसा क्या किया है, विड्रॉ किया है। तो एक महीने में 10,000 तो 12 महीने में कितना, एक महीने में 10,000 तो 12 महीने में कितना, 1,20,000। पॉइंट क्वेश्चन समझ में आ रहा है। अब आपसे क्वेश्चन कहता है कि prepare the profit and loss appropriation and partner capital account. चलिए फिर स्टार्ट करें। आइए।
तो यहाँ से हम आपका, अच्छा एक बात बताइए, बताइए यहाँ पे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो हम कैलकुलेट करेंगे ही करेंगे, करेंगे ना। चलिए जल्दी से वर्किंग बना लीजिए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की। तो ज़रा ए का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, बी का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और सी का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बताइए मुझे, कितना आएगा भाई, जल्दी से बताएंगे कितना आएगा आपका। तीन लाख, तीन लाख का कितना परसेंट है आपका, बारह परसेंट, और पूरे साल का हम देंगे तो कितना आ जाएगा आपका, बारह बटे बारह यानी बारह तिया छत्तीस, छत्तीस हज़ार। ठीक है, कितना आ जाएगा आपका, छत्तीस हज़ार। अच्छा बी का कितना आएगा बेटा, जल्दी से बताएंगे। पाँच लाख और पाँच लाख का बारह परसेंट, और ये हो गया आपका बारह बटे बारह, तो यहाँ पे बारह पंचे साठ, यानी कितना हो गया आपका, साठ हज़ार। अच्छा सी का देखो ज़रा जल्दी से, दो लाख और दो लाख का बारह परसेंट, दो लाख का क्या आपका बारह परसेंट, और यहाँ पे आपका क्या हो गया, बारह बटे बारह, तो यहाँ पे कितना हो गया, चौबीस हज़ार। बताइए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल समझ में आ गया? तो चलिए फिर फटाफट इसको सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है बेटा, इसके लिए हम बनाते हैं पूरा का पूरा क्वेश्चन को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। ठीक है, अब अच्छा यहाँ पे तो जगह मेरे को यार नहीं मिलेगी, कॉपी नहीं होगा ना, मिटाना पड़ेगा। ठीक है, मिटेगा भी नहीं, किताब नहीं है किसी के पास ना। अच्छा एक मिनट रुको, इस क्वेश्चन का मैं पहले फ़ोटो खींच लेता हूँ मोबाइल में, फिर दूसरी स्क्रीन पे जाता हूँ। ठीक है, जब मिटाना था तब नहीं आता, जब नहीं मिटाना है तब आता। गजब का सिस्टम है, कभी कभी छूट जा रहा है, कभी कभी आ रहा है। आइए शुरू करते हैं। तो profit and loss appropriation account, अच्छा पार्टनर कैपिटल अकाउंट भी बनाना है भैया, ठीक है, हाँ साथ में बनाते रहेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन। आइए, अच्छा एक चीज़ जैसे मैंने आपसे कहा था बेटा, आपको सैलरी के बारे में कुछ नहीं बोला है, ठीक है, आपको किसके बारे में कुछ नहीं बोला है, सैलरी के बारे में कुछ नहीं बोला है, ना ही आ, किराए के बारे में बोला है, सिर्फ ये बोला है कि before charging interest on capital चार लाख साठ हज़ार। तो आप क्या प्रिटेंड करेंगे कि सैलरी इसमें से घटाई जा चुकी होगी कि नहीं घटाई जा चुकी होगी?
आंसर है नहीं घटाई जा चुकी होगी। जब कुछ नहीं दिया है तो हम यही मानेंगे कि जब कुछ नहीं घटाया है तो ये भी नहीं घटाया होगा, ये भी आप जानिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखिए by net profit, by net profit, by net profit, और नेट प्रॉफिट कितना आप अब बताइए मुझे, नेट प्रॉफिट कितना लिया जाए? सवाल ये उठता है कि सर नेट प्रॉफिट हम कितना ले लें, चार लाख ले लें या चार लाख साठ हज़ार ले लें? देखिए चार लाख साठ हज़ार है ना, यार मुझे दूसरी स्क्रीन ले देनी पड़ेगी क्या? दिख रहा है, विजिबल दिख रहा है? एक थोड़ा सा बड़ा कर दो आप लोग प्लीज़ यार, बुक लाया करो यार, ठीक है। चलो आओ देखो, नेट प्रॉफिट आपका कितना है भाई, जल्दी से बताओगे? चार लाख साठ हज़ार। अब इस चार लाख साठ हज़ार में से सबसे पहले क्या करेंगे हम, रेंट को घटा देंगे, क्योंकि rent is not a amount that given to the partner. क्योंकि रेंट देखा जाए तो एक तरीके से इंटरनल लाइबिलिटी है या एक्सटर्नल लाइबिलिटी है, ये बताइए ज़रा सोच के जवाब दीजिए। इंटरनल लाइबिलिटी है या एक्सटर्नल लाइबिलिटी है? ये आपकी एक्सटर्नल लाइबिलिटी है। एक्सटर्नल लाइबिलिटी का मतलब कि भाई साहब अगर आप किसी दूसरे से भी किराए पे कमरा लेते तो आपको वो देना पड़ता कि नहीं देना पड़ता? तो ये आपकी इंटरनल लाइबिलिटी है या एक्सटर्नल लाइबिलिटी है? ये आपकी एक्सटर्नल लाइबिलिटी है, इसी वजह से हम इसको यहाँ पे डायरेक्ट क्या कर दे रहे हैं, घटा दे रहे हैं। तो रेंट आपका पाँच हज़ार पर मंथ है, तो बारह पंचे कितना होता है आपका, साठ हज़ार। तो डायरेक्ट आप यहाँ पे साठ हज़ार क्या करिए, अपना माइनस करिए, तो बैलेंस कितना आ गया आपका, चार लाख रुपया आ गया। अब उसके बाद फिर आप यहाँ पे क्या दीजिए, इनको सैलरी दीजिए। तो सैलरी किसको दिया जाए, सैलरी किसको दिया जाए, जिसका नाम लिखा होगा। सैलरी दिया जा रहा है किसको, पढ़िए, Aarti is entitled to rent, इतना हो गया, ठीक है। अच्छा सैलरी यहाँ पे दी जा रही है क्रिस्टी, क्रिस्टी को दिया जा रहा है ना, तो सी को। और सैलरी कितना दिया जा रहा है, पंद्रह हज़ार। तो बेटा पंद्रह हज़ार गुणे बारह करेंगे कितना आएगा, जल्दी से बताइए कितना आएगा आपका, बारह एक लाख पचास तो वैसे हो गया, पंद्रह दूनी तीस, यानी एक लाख अस्सी हज़ार।
ठीक है, कितना हो गया आपका? एक लाख अस्सी हज़ार रुपया हो गया। अच्छा, उसके बाद अभी आपको क्या निकालना है? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जो कि आप निकाल ही चुके हैं। तो to interest on capital, interest on capital किसका? ए बी सी तीनों का ना। तो ए का कितना आया था आपका? छत्तीस हज़ार, बी का कितना आया था आपका? साठ हज़ार, और सी का कितना आया था आपका? चौबीस हज़ार। सी का कितना आया था आपका? चौबीस हज़ार। टोटल बताएंगे बेटा, यहाँ पे छः तीन जीरो ऐसे उतार दिया मैंने, और ये आपका एक और जीरो हो गया, छः और चार जीरो मतलब दस का एक, यहाँ पे आपका नौ नौ एक दस, दस दो बारह, यानी एक लाख बीस हज़ार आ गया। ठीक है। अच्छा, ड्राइंग से आपको कोई मतलब है नहीं, मतलब है नहीं ना। अब अब एक काम करिए, जो आपका अवेलेबल प्रॉफिट आया है, अब इस अवेलेबल प्रॉफिट को बांट दीजिए, काम खत्म। और तो कुछ देने की ज़रूरत है नहीं कि दिया जाए। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं है ना, है नहीं है भाई, चेक करो। तो चार लाख और चार लाख में से माइनस करो कितना, आठ दो दस, ए दस हो गया, जीरो दो एक तीन, तीन लाख माइनस करो, बचेगा कितना? एक लाख बचेगा ना। तो अब एक लाख को अब आप बांट दीजिए to partner capital account, partner capital account में किसको? ए को, बी को और सी को। तो बेटा जल्दी से बांट के मुझे बताओ कि कितना आ रहा है, जल्दी से मुझे बांट के बताओ कितना आ रहा है। अच्छा, रेशियो क्या था? चार नहीं तीन चार छः आ रहा है ना, दस आ रहा है ना। तो यार तीस हज़ार, चालीस हज़ार, तीस हज़ार, इतना क्या सोचना है, है तीस हज़ार। अब इसमें कैलकुलेटर भी नहीं यूज़ करना है क्या यार, थोड़ा दिमाग का यूज़ करिए, आंसर लाइए। ठीक है, लीजिए हो गया एक लाख, सॉरी यहाँ पे कितना चार लाख, ठीक है ना, और यहाँ पे भी कितना आपका चार लाख। लीजिए आपका प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन बनकर रेडी हो गया। जल्दी से नोट डाउन करेंगे। अब इसके बाद आपको क्या बनाना है सर? इसके बाद हमको बनाना है पार्टनर कैपिटल अकाउंट। अच्छा, इसमें ये नहीं दिया है कि किस मेथड से बनाना है। जैसे अगर आपको मैंने कल का, अगर हम कल की क्लास की बात करें तो कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि बेटा जहाँ पे, अच्छा कल वाले क्लास में हमने फिक्स मेथड से पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाया था, याद हो अगर आपको तो। तो यहाँ पे अब आपको फिक्स कैपिटल मेथड से नहीं बनाना है, बल्कि किस मेथड से बनाना है? कोई मेथड है नहीं बोला। तो जब कोई मेथड है नहीं बोला तो मालिक एक काम करो, सबसे सरल मेथड कौन सा लगता है, फिक्स या फ्लैक्चुएटिंग? वैसे है तो दोनों, है तो दोनों, लेकिन समय किस में बचेगा? फ्लैक्चुएटिंग में। तो आंख मूंद कर किस पे किससे बना देना? फ्लैक्चुएटिंग से। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, बन गया सबका। तो चलो जल्दी से पार्टनर कैपिटल अकाउंट चेक करो, आंसर वही है, वही है आंसर सर। अब पार्टनर कैपिटल अकाउंट बना दे, चलो ठीक है।
ठीक है, पार्टनर कैपिटल Account. सर ये क्वेश्चनवा किताब में कराया तो गया है, तो फिर क्यों आप हमारा जान ले रहे हैं? बेटा ये प्रैक्टिस मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है। और कहावत है ना, प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट। तो पार्टनर कैपिटल Account, ठीक है, सिर्फ आप अपनी नॉलेज के लिए इसको बना रहे हो, बाकी आप नॉलेजेबल तो हो, मुझे पता है। आपसे ज़्यादा नॉलेजेबल कौन है भाई? सीए जैसा कोर्स ऐरा गैरा थोड़ो ना कोई करता है। ए हो गए, बी हो गए, और ये आपके क्या हो गए, सी हो गए। उसी तरीके से ए, बी, और इनको हम थोड़ा सा और बड़ा कर दें, ये हो गए हमारे सी, ये हो गए हमारे सी। ठीक है भैया, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पे हम क्या लिखें, बाई बैंक लिखें या बैलेंस बीडी लिखें? बैंक लिखें या बाई बैलेंस बीडी लिखें? देखिए फंस गए अब इसमें। देखिए कल आप Business स्टार्ट कर रहे थे, यहाँ पे कहीं भी ऐसा इंडिकेशन नहीं मिल रहा है कि आपने Business स्टार्ट किया है। यहाँ पे आपसे कह रहा है कि Aarti Bharti Christy is the partner sharing profit, ये their capital on the first April, इसका मतलब ये Business इनका चल रहा होगा। जिनका Business चलता है उनके में हम सीधा क्या लिखते हैं, बैलेंस बीडी लिखते हैं। या देखो बेटा, ये छोटी छोटी चीज़ें ना आपको फंसाएंगी, एग्ज़ाम में आपको फंसाएंगी, तो आपको एकदम सतर्क रहना है। तो यहाँ पे क्या लिखना है, बैलेंस बीडी। और यहाँ पे अगर आपने बैंक लिख दिया, एग्जामिनर कट दे एक नंबर काटेगा बेटा। जल्दी से अमाउंट बताओ, तीन लाख, पाँच लाख, और आपका कितना? अरे यार रुक जाओ, मुझे जीरो जीरो वो करना पड़ेगा, फिर थोड़ा सा बड़ा कर दूं मैं इसको फिर, ठीक है। यहाँ पे कितना है, पाँच लाख, और यहाँ पे कितना बेटा, दो लाख। ठीक है भैया, आइए अब आगे देखिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बताओ जल्दी से। बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल छत्तीस हज़ार, फिर आपका साठ हज़ार था ना, साठ हज़ार, और फिर आपका क्या था, चौबीस हज़ार। उसके बाद किसी को सैलरी वैलरी भी दे रहे थे आप, सैलरी बताओ, लेकिन सैलरी किसको मिल रहा था, सैलरी सी को मिल रहा था, ठीक है, कितना, एक लाख अस्सी हज़ार। अच्छा रेंट आप लिखोगे कि नहीं लिखोगे, यहाँ पे रेंट लिखोगे कि नहीं लिखोगे? तो लिखेंगे, क्यों लिखेंगे, पार्टनर को ही मिल रहा है ना भैया, पार्टनर को ही मिल रहा है तो लिखना पड़ेगा, ठीक है।
पार्टनर को जो चीज़ दी जाती है वो तुरंत कैश में नहीं दी जाती, उसके कैपिटल में वो चीज़ें क्या कर दी जाती हैं, ऐड कर दी जाती हैं। बाई आपका क्या, रेंट। किसको रेंट मिल रहा था बेटा, ए को, बी को या सी को? ए को। कितना मिल रहा था, साठ हज़ार। ठीक है, कितना मिल रहा था, साठ हज़ार। उसके बाद आगे देखेंगे और क्या मिल रहा था, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन, जो प्रॉफिट का था, तो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन कितना था बेटा, जल्दी से बताएंगे। तीस हज़ार, चालीस हज़ार और आपका क्या ये तीस हज़ार, ठीक है ना। उसके बाद कुछ ड्राइंग भी हुआ था, टू ड्राइंग, और ड्राइंग किसके द्वारा कराया गया था, चेक करिए क्वेश्चन में, ड्राइंग किसके द्वारा कराया गया था भाई, ड्राइंग किया गया था, ये रहा, कहता है आरती भारती, ये हो गया ना, Bharti has withdraw ten thousand per month for the from the business, यानी बी के द्वारा दस हज़ार रुपया पर मंथ, दस हज़ार ना, दस हज़ार पर मंथ, तो दस हज़ार, दस हज़ार गुणे बारह करेंगे कितना हो जाएगा, एक लाख बीस हज़ार। बाकी आरती और क्रिस्टी से कोई मतलब है नहीं। अब एक काम करेंगे, जल्दी से इसका बैलेंस सीडी अब पता करेंगे, काम खत्म। चलिए जल्दी से बैलेंस सीडी पता करिए, जल्दी से अपना पार्टनर कैपिटल अकाउंट बन के रेडी हो जाएगा हमारा। तो यहाँ पे बेटा कितना आ जाएगा, देखा जाए तो तीन लाख, तीन लाख तीस हज़ार, तीस हज़ार प्लस तीस हज़ार, साठ हज़ार, साठ हज़ार में फिर छः छः बारह, सत्तर हो गया, सत्तर दो बहत्तर, तीन लाख बहत्तर हज़ार। जोड़ो ज़रा, इतना ही आ रहा है, तीन लाख बहत्तर हज़ार। ज़रा जोड़ के बताओ मुझे, इतना आ रहा है कि अलग आ रहा है कुछ? चार छब्बीस कैसे हो? अरे ती, अरे ती, तीस हज़ार, तीस हज़ार ये हो गया। अच्छा ऊपर तीन लाख है ना। अच्छा रेंटवा साठ हज़ार, हम छः हज़ार लिखे हैं यार, कितना? ओहो, हम साठ हज़ार की जगह छः हज़ार लिखे थे, कितना? चार लाख छब्बीस। बेटा यही इनका बैलेंस सीडी भी हो जाएगा, सही है कि गलत है? ए का बैलेंस सीडी तो यही होगा भाई, बी का बैलेंस सीडी गड़बड़ाएगा क्योंकि इसने एक लाख बीस हज़ार विड्रॉ भी किया है। भारती ने विड्रॉ किया है भाई, Bharti has withdraw ten thousand per month. अब इसीलिए कहते हैं किताब लेकर आया करिए।
यहाँ टोटल बता पाँच लाख पाँच लाख साठ हज़ार और दस चालीस हज़ार और जोड़ेंगे तो कितना हो गया आपका? ये छः लाख हो गया। अब छः लाख में से एक लाख बीस हज़ार घटाएंगे तो चार लाख अस्सी हज़ार हो गया और इधर हो जाएगा आपका छः लाख। इधर आपका कितना आएगा? दो लाख। दो लाख में तीस हज़ार जोड़े तो दो लाख तीस हज़ार तीस हज़ार में एक लाख और जोड़े तो तीन लाख तीस हज़ार, कितना? चार लाख चौंतीस हज़ार। ठीक इधर भी उतना ही रहेगा, चार लाख चौंतीस चार लाख चौंतीस हज़ार। लीजिए, पार्टनर कैपिटल Account आपका बन के रेडी हो गया। ठीक, जल्दी से नोट डाउन करेंगे। देखो एक चीज़ जानो, यहाँ पे भी वही चीज़ें हैं, चेक कर लीजिए, चार लाख अट्ठाईस हज़ार, चार लाख अस्सी हज़ार, चार लाख चौंतीस, सही है कि नहीं है? तो कहने का सीधा मतलब ये है कि भैया आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। इस चैप्टर में एक चीज़ है, सिर्फ और सिर्फ क्या है आपकी, प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट। जल्दी से नोट डाउन करेंगे और फिर हम आगे बढ़ते हैं। हो गया नोट? चलिए फिर अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला इलस्ट्रेशन देखते हैं कि अगले इलस्ट्रेशन में क्या-क्या बातें हैं, क्या-क्या सवाल हैं और क्या ऐसा पॉइंट है जो कि हम लोगों को परेशान कर सकता है। अच्छा, इन्होंने पार्टनर ड्राइंग Account बना रखा है, ये भी देख लीजिए। इन्होंने क्या बना रखा है, पार्टनर ड्राइंग Account बना रखा है। पार्टनर ड्राइंग Account बन, बनाने की इसे कोनो ज़रूरत तो है नहीं। इलस्ट्रेशन हमारा इसी पे समाप्त भी हो गया है। प्रैक्टिकल अब हम देखते हैं, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं, देख लो एक बार सारा इलस्ट्रेशन कवर हो गया कि नहीं हो गया। एक मिनट, पहले इलस्ट्रेशन चेक कर लीजिए, ये भी हमने करा दिया आपको। उसके बाद आपको ऊपर वाले में देखते हैं, with the help of the prepare the, ये भी हो गया हमारा। इलस्ट्रेशन सेवन भी हो गया है, राम रहीम वाला ये भी हो गया है हमारा, ठीक है। फिर उसके बाद आपका जिसमें आपने ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकाला था, ये भी हो गया है हमारा। Interest on drawing, interest on capital, ये भी हो गया हमारा, ठीक है। बाकी ये भी ठीक है, सारे मतलब हमने आपको करा दिए हैं, सारे इलस्ट्रेशन करा दिए हैं, ठीक है। अब बेटा बात करते हैं हम आपके प्रैक्टिकल की। लौट आइए। अच्छा, एक चीज़ आपके लिए होमवर्क है, ये आप अपना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में इसको आपको करना है, ठीक है। मल्टीपल चॉइस में ये जो आपके क्वेश्चन दिए गए हैं ये आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे भैया? जो क्वेश्चन नहीं होता है इन केस, जो क्वेश्चन नहीं होता है वो आप हमसे पूछेंगे। जैसे ये वाला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट देखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका क्या देखिए, एट देखिए। अब इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे। कहता है ए बी पार्टनर हैं, इनका कैपिटल क्या है आपका, ए बी सी पार्टनर, इनका कैपिटल क्या है, चार लाख तीस हज़ार, पाँच लाख सॉरी पचास हज़ार, चालीस हज़ार और आपका कितना तीस हज़ार है, सही है। फिर कहता है कि carrying on the business, business ये लोग अपना चला रहे हैं। फिर उसके बाद आगे कहानी क्या हुई है, आगे कहानी ये हुई है कि The firm is a reported the profit of the कितना? अस्सी हज़ार। कहता है as per the provision of the Indian Partnership Act find the find out the share of each partner in the above after taking into the account no interest on क्या no interest has been provided on the advance of twenty thousand in addition of the capital contribution. तो बताओ क्या किया जाए। सबसे पहले अस्सी हज़ार में से आप बीस हज़ार पे सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट क्या करेंगे, आप घटाएंगे। सिक्स परसेंट का आप क्या घटाएंगे, इंटरेस्ट घटाएंगे, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, बारह सौ आ जाएगा ना। कितना आ जाएगा आपका, बारह सौ आ जाएगा। और बारह सौ माइनस अस्सी हज़ार, बैलेंस कितना आया आपका, बैलेंस कितना आया, सेवेंटी एट दो सौ, आठ सौ, आठ सौ, सेवेंटी एट एट हंड्रेड। अब इसको आपको क्या करना है, बांट देना है इनके रेशियो में। क्या बेटा यहाँ पे कुछ नहीं दिया है तो आप किस रेशियो में बांटेंगे, इसको इक्वली बांटेंगे ना। इक्वली बांटिए ज़रा, इक्वली बांटिए ज़रा, एक बटा तीन करिए। इसका मतलब आपका करेक्ट आंसर क्या है आपका, बी। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ओरल के हिसाब से ही हमने सॉल्व किया है भैया, और कौन से हिसाब से सॉल्व किया, ओरल के हिसाब से तो सॉल्व किया है। क्या कहीं पर लिखा था कि आप उसको देना है? अब तो इस तरीके का क्वेश्चन है, आप इसको सॉल्व करिएगा, एक बार ट्राई करिएगा। होता है तो अच्छी बात है, नहीं होता तो और अच्छी बात है, क्योंकि हम आपको फिर बता देंगे, क्या दिक्कत है। अब उसके बाद अब ये देखिए, ये क्वेश्चन देखिए, कहता है कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन है आपका, और इसमें आपको profit and loss appropriation account बनाना है, पार्टनर करंट Account बनाना है। अब देखो करंट दे दिया, तो करंट अगर दे दिया तो इसका मतलब क्या है, कौन सा मेथड, फिक्स मेथड या fluctuating method, fix method. Question कहता है कि डब्ल्यू ए जेड, जब डब्ल्यू ए एल पार्टनर है, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है, टू वन वन है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना परसेंट है आपका, टेन परसेंट पर एनम है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की बात करेंगे तो एट परसेंट है। फिर कहता है no interest has been charge और अलाउ ऑन करंट Account, आपको भी पता है इस पर कोई भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं होता है। फिर उसके बाद कहता है कि following are the capital and the drawing account of the partner, of the partner. फिर इसमें क्या कहता है कि कैपिटल कितना दे रखा है, पचहत्तर हज़ार, चालीस हज़ार, तीस हज़ार। करंट का बैलेंस दे रखा है दस हज़ार, पाँच हज़ार, और ये शब्द क्या लिखा है, कहता है डेबिट ऑफ पाँच हज़ार। तो डेबिट ऑफ पाँच हज़ार मतलब जब आप करंट Account बनाओगे ना, तो करंट Account में इस डेबिट को, इस डेबिट बैलेंस को किस साइड दिखाओगे, डेबिट साइड दिखाओगे, और बाकी इन दोनों को किस साइड दिखाओगे, क्रेडिट साइड दिखाओगे। समझ में आ गया भाई? करंट Account में जब आप बैलेंस बीडी लिखेंगे ना, तो ए और बी को क्रेडिट साइड में लिखेंगे, और ये जो लेजी भैया हैं इनको, इनका बैलेंस किस साइड लिखेंगे आप, डेबिट साइड लिखेंगे।
फिर कहता है the draft account 2019 show the net profit of 60,000 before taking account the interest on capital and drawing and subject the following rectification of the error. Rectification of the क्या एरर क्या है? कहता है life insurance premium week amount of the 750 paid by the firm on 30 June 2019 has been charged as a miscellaneous expenditure. Charge miscellaneous expenditure. अच्छा एक बात बताइए, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम क्या होता है फर्म के लिए? देखो जो भी आपके मन में आया ना वो कमेंट करके आप लिखिएगा ज़रूर। लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम फर्म के लिए कुछ नहीं होता। आप कहोगे सर ऐसे ऐसे कैसे? अरे लाइफ यार, लाइफ किसकी लाइफ? पार्टनर की लाइफ। तो पार्टनर की लाइफ का इंश्योरेंस आपने पे किया है ना भैया, तो एज अ ड्राइंग ही तो किया होगा यार, और इसको आपने मिसलिनियस एक्सपेंडिचर मान लिया। तो अगर मिसलिनियस एक्सपेंडिचर माना तो आपने अपना प्रॉफिट घटाया होगा कि नहीं घटाया होगा? इस 750 को आप अपने प्रॉफिट में क्या कर दीजिएगा, जोड़ दीजिएगा। समझ में आया कि नहीं आया? फिर कहता है repair of the machinery amount ten thousand has been debited to the plant account and depreciation charge 20%। देखो रिपेयर, रिपेयर वाला जो बैलेंस रहता है, क्या वो रिपेयर वाला बैलेंस क्या मशीन Account में जोड़ा जाता है? ये तो आपका एक्सपेंस है ना, ये तो आपका क्या है, एक्सपेंस है। क्या करेंगे सर? तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, 10,000 जोड़ेंगे। 10,000 क्या करेंगे, जोड़ेंगे, जो कि आपको जोड़ना था। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा भाई, 10,000 क्या करना था देखा जाए तो, माफ़ करिएगा, 10,000 घटाएंगे। बता रहा हूँ, बता रहा हूँ, एक मिनट रुको, शायद मैं गलत बोल दिया। देखो ये आपका मशीन Account है, कहो हाँ, ठीक है, और ये आपका एक्सपेंस Account है, कहो हाँ। तो मशीन Account देखो, जो चीज़ घटानी थी एक्सपेंस Account में, जो चीज़ आपको घटानी थी एक्सपेंस Account में, उसको आपने जोड़ दिया कहाँ, मशीन Account में। अब क्या करें सर, इसकी वजह से आपका प्रॉफिट बैलेंस बढ़ा होगा कि घटा होगा? तो जब प्रॉफिट बैलेंस बढ़ा होगा तो इसको आपको सबसे पहले 10,000 क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा कि नहीं घटाना पड़ेगा? बताइए, समझ में आया कि नहीं आया? अब, अब एक मिनट, एक मिनट रुकिए ज़रा, एक मिनट सुनिए तो। 10,000 घटाना पड़ेगा कि नहीं घटाना पड़ेगा, कहो हाँ। और ये जो 20% आपने इस पे डेप्रीसिएशन चार्ज किया है, किस पे, इसी 10,000 पे ना, इसी 10,000 पे आपने डेप्रीसिएशन चार्ज किया, तो कितना आया होगा, 200 रुपया ना, तो कितना आया होगा, 2,000 ना। तो वो आपने अपने एक्सपेंस Account में 2,000 क्या कर दिया, घटाया होगा ना, बताइए, घटाया होगा ना। अब उसको रिवर्स करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा कि नहीं जोड़ना पड़ेगा?
समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यानी क्या करेंगे सर, दस हज़ार हम घटाएंगे और दो हज़ार क्या करेंगे, जोड़ देंगे। बताइए समझ में आया कि नहीं आया? तो रिपेयर, रिपेयर आपका क्या है, जर्नल एक्सपेंस है ना, आपको घटाना था, आपने नहीं घटाया, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा ना, अभी तो मशीन से वो हटेगा। आगे देखिए, फिर आगे कहता है ट्रैवलिंग एक्सपेंस तीन हज़ार, कहता है ट्रैवलिंग एक्सपेंस तीन हज़ार of the A for the pleasure trip to the UK paid by the firm तीस जून दो हज़ार इतना, और डेबिटेड कितना, travelling expense account, travelling expense account. बताओ, मतलब खर्चा तुम्हारा और कर दिया हमारे, हमारे में, तो क्या करें इस तीन हज़ार को, तीन हज़ार को क्या कर देंगे, जो हमने घटा दिया था अब उसको क्या कर देंगे, घटा देंगे। अरे भैया ट्रैवलिंग एक्सपेंस में आप डेबिट कर चुके हो ना, तो डेबिट करने का मतलब कि आपने अपने प्रॉफिट को कम कर दिया कि नहीं कर दिया। तो जब आपने प्रॉफिट को कम कर दिया तो अब उस प्रॉफिट को फिर से रिवर्स कर दीजिए। तो क्या करेंगे अब ये बताइए, जोड़ देंगे ना, तीन हज़ार क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। बताइए समझ में आया कि नहीं आया? पक्का पक्का ना, समझ में आ गया? अब एक चीज़ और सुन लीजिए, ये जो ड्राइंग हुआ है ना, अब ये तो एडजस्टमेंट है, तो एडजस्टमेंट का दो पोस्टिंग तो करना पड़ता है, सबको पता है। तो इस सात सौ पचास को आप इनके, अ, किसको दिया था आपने, डब्लू को ना, कहाँ है डब्लू, ये रहे। इस सात सौ पचास को इनकी ड्राइंग में इसे क्या कर दीजिएगा, जोड़ दीजिएगा। और ये जो तीन हज़ार इनके वाले में क्या, कौन है, ये है ना, इनके वाले में भी ऐसे क्या कर दीजिएगा, जोड़ दीजिएगा। ड्राइंग है ना भाई, समझ में आ गया? क्वेश्चन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? एक बार ट्राई करिएगा, एक बार क्या करिएगा, ट्राई करिएगा। होता है तो अच्छी बात है, नहीं होता तो हम तो कराएंगे ही कराएंगे, क्या दिक्कत। समझ में आ गया? ठीक है, अब आगे देखो, अगला क्वेश्चन देखो। फिर कहता है राम रहीम पार्टनर है। क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया, कोई दिक्कत? ओके। फिर कहता है राम रहीम पार्टनर हैं, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है, थ्री इज टू टू। अब सोचो इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में, इस तरीके का क्वेश्चन आएगा एग्जाम में। और आपको बताऊं, इत-, अगर इस तरीके का क्वेश्चन आप नहीं करके जाओगे ना, फिर आप कहोगे अरे ये तो आउट ऑफ सिलेबस हो गया है। ये कभी भी आउट ऑफ सिलेबस कोर्स करता ही नहीं है, वो इन सिलेबस ही रहेगा। लेकिन लेवल ऑफ क्वेश्चन देख रहे हो कितना टफ चल रहा है, लेवल ऑफ क्वेश्चन अब आप देखिए कितना तगड़ा तगड़ा घुमा रहा है। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे। फिर कहता है कि राम रहीम पार्टनर हैं, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है, तीन दो है। Ram account his advancing the year feel can not work as a hard before the chief clerk of the firm. Ratan is admitted as a partner with the effect of the एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस, has a become the entitled of the one tenth net profit and nothing else. The mutual ratio between the Ram Rahim and remain, uh, unaltered. देखो यहाँ पे क्या लिखा, Ram Rahim remain unaltered, मतलब राम रहीम दो पार्टनर थे, इनका रेशियो था थ्री इज टू टू। इन्होंने रतन को एडमिट किया एक बटे दस के लिए और कहता है कि इनका जो रेशियो है वो अनअल्टर है। बिल्कुल सही, अनअल्टर है। तो अगर आपने लास्ट कल वाला क्लास देखा होगा तो मैंने आपको न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालना सिखाया था और उसमें मैंने आपको केस नंबर वन कराया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो ओल्ड रेशियो रहेगा वही इनका क्या बन जाएगा, न्यू रेशियो रहेगा। यानी आप इसको सॉल्व कैसे करेंगे, स्टेप वन अज्यूम करेंगे एक एक रुपया प्रॉफिट है, step two one minus one upon ten, यानी एक रुपये में से आपने नए वाले को कितना दिया तो आंसर कितना आया आपका नाइन अपॉन टेन। और फिर इस नाइन अपॉन टेन को इनके ओल्ड रेशियो यानी राम को तीन बटे पाँच में और रहीम को आपका नौ बटे दस गुणे दो बटे पाँच के रेशियो में बांट दोगे। देखो रेशियो चेंज नहीं हुआ है ना, ओल्ड रेशियो ही तो बिकम क्या बन गया है, न्यू रेशियो बन गया कि नहीं बन गया, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, फिर कहता है before becoming the partner Ratan was a getting the salary पाँच सौ रुपया per month together with the commission of four percent on the profit after deducting the salary, यानी जो सैलरी है उसके बाद जो बैलेंस बचेगा उसका चार परसेंट आप इनको क्या दे देना, कमीशन दे देना। हो जाएगा सवाल कि नहीं हो जाएगा, ट्राई करिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपका ये क्वेश्चन है, कहता है एक्स वाई पार्टनर है, इनका टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट है और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना है आपका एट परसेंट है, charge the drawing of the ten percent है, X withdraw forty thousand per annum at the end of the, क्या लिखा है, क्या लिखा है, X withdraw forty thousand per month at end of, क्या शब्द लिख दिया, ईच मंथ। लो अब बताओ कौन सा कौन सा फॉर्मूला, एवरेज पीरियड वाला ना, time left after the first drawing plus time left after the क्या, बताओ कितना महीना, क्या करेंगे, ग्यारह प्लस जीरो ना, ग्यारह प्लस जीरो यानी फाइव पॉइंट फाइव ही तो आएगा, ठीक है। फिर कहता है Y withdraw one lakh twenty thousand end end of each quarter. देख रहे हो, देख रहे हो पुष्पा, नहीं क्या था, देख रहे हो विनोद, है देख देख रहे हो विनोद क्या क्या घटना, क्या क्या घटना हमारे साथ घट रही है। मतलब ऐसा ऐसा सवाल कि क्या कहा जाए। ठीक है, इनको भी क्या पता, हम भी वो स्टूडेंट हैं जो Accountingguru से पढ़ते हैं, हमको भी पता है सर इसमें कौन सा फार्मूला लगेगा, बताओ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। अब कहता है कि आपको मिसिंग फिगर पता करना है, सर मिसिंग फिगर सब मिस है, कुछ बचा नहीं है, सब मिस है। देख रहे हो, देख रहे हो विनोद, सब मिस है, कैसे करेंगे सर? कोई दिक्कत नहीं है यार, क्या समस्या है? सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पता करो। अब सवाल ये उठता है कि sir interest on capital, capital दिया कहाँ है, पहले तो ये खोजो। नहीं दिया है सर, कुछ हो नहीं दिया है, धोखा हो गया हमारे साथ सर। धोखा वोखा कुछ नहीं हुआ है मालिक। ये देखो ये दो लाख अस्सी हज़ार है ना पक्का, तो दो लाख अस्सी हज़ार देखो बेस तीन तीन है ना, तो तीन से गुणा कर लो यार, क्या दिक्कत है भैया। भाग करने के बाद ही तो दो लाख अस्सी हज़ार आया होगा, गुणा तीन करेंगे, रेसिप्रोकल रेशियो करोगे तो पहले एक बटा तीन होता था, अब क्या हो जाएगा, तीन बटा एक नहीं हो जाएगा? बताइए कितना आया, जल्दी से बताइए, जल्दी बताओ विनोद कितना आएगा, कितना? पाँच लाख साठ हज़ार। अरे मालिक गुणा करके खाली बताओ कितना आएगा। यार जितना तो इसे कैलकुलेटर से करवा उतना मैं इसे बता दे। आठ चालीस, आठ का आठ, आठ सोलह, आठ त्रिक चौबीस, हाथ गया दो, तीन तीन छः, छः दो आठ, आठ लाख चालीस हज़ार, सही है ना? आठ लाख चालीस हज़ार विनोद यहाँ लिखो, ठीक। अब आठ लाख चालीस हज़ार में से सुनो दो लाख अस्सी हज़ार घटाओगे तो ये बैलेंस आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? बोलो हाँ या ना, जल्दी बताओ कितना आएगा, जल्दी बताओ, समय नहीं है अभी, गुडविल उडविल भी पढ़ना है अभी। कितना? पाँच लाख साठ हज़ार हमारा आ गया। लो इतना तो हमने निकाल दिया, इतना हमने निकाल दिया। अब बारी किसकी? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालने की, ठीक है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि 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 क्या, अरे ये क्या क्वेश्चन मार्क है यार। अरे Vinod, profit and loss appropriation में ड्राइंग दिखाया जाता है, है? भगवान क्या बताई तो क्या है। अब आगे देखिए, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग तो हमारा निकल जाएगा, निकालो जल्दी से, चालीस हज़ार एक्स वाला निकालो जल्दी से, एक्स वाला बताओ भाई, चालीस हज़ार पर मंथ वाले हैं ना, तो चालीस हज़ार गुणे क्या, बारह गुणे परसेंटेज कितना है इनका, दस है ना। अरे यार तुम क्या पढ़ रहे हो, क्या पढ़ रहे हो यार, दस परसेंट है। तुम यार तुम चाह रहे हो कि मेरा गलत हो जाए। और यहाँ पे कितना महीना, कितना महीना ये वाले हैं ना, तो फाइव पॉइंट फाइव वाले हैं ये, फाइव पॉइंट फाइव डिवाइडेड ट्वेल्व कितना आएगा जल्दी बताओ। अरे भैया end of each quarter, end of each month निकाल रहे हैं ना बेटा, या क्या मैंने यहाँ से बारह से गुणा किया है कि नहीं किया है, है?
अगर मेरे पास कुछ होता ना तभी उठा बहाक मारता इन नालायक कितना आ रहा है? बाईस हज़ार। ये हो गया एक्स का। अब वाई का बताओ, वाई ने क्या किया है? क्वार्टर में विड्रॉ किया है, तो एक लाख बीस हज़ार और गुणे कितने से? चार से, और गुणे दस बटा सौ, और यहाँ पे मंथ कितना लिया जाएगा? एंड ऑफ ईच क्वार्टर निकाल रहे हैं ना ये, तो एंड ऑफ ईच क्वार्टर मतलब कितना? नौ प्लस जीरो, थ्री पॉइंट फाइव, नहीं थ्री नहीं नहीं four point five, four point five, हाँ। लो विनोद कितना आ गया? अठारह हज़ार। तो बेटा ये भी आ गया हमारा बाईस हज़ार आ गया, यहाँ पे कितना आ गया? अठारह हज़ार आ गया, पक्का ना? चलो आगे बढ़ो फिर। अब सर और क्या निकालें सर? अरे ये देखो, ये देखो, चोरी चोरी चुपके चुपके, ये देखो सैलरी तीन लाख साठ हज़ार। ये जो क्वेश्चन मार्क यहाँ दिया था ये क्या है? सैलरी है। अब एक काम करेंगे, अगर हमने ये सब जोड़ा तो क्या मेरा ये वाला, ये वाला टोटल आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? और अगर मेरा ये टोटल, इधर देखो स्क्रीन पे देखो, अगर मैंने ये वाला टोटल आ गया, जब मैं इन वाले टोटल को घटाऊंगा तो क्या मेरा ये वाला बैलेंस आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? देख रहे हो विनोद कैसे आ रहा है? जल्दी करो बेटा, अब इंतज़ार किस बात का। पहले तो एक काम करो, two lakh eighty eight thousand में से वन लाख सिक्सटी थाउजेंड माइनस करो जल्दी से। दो, दो लाख अठासी हज़ार में से एक लाख साठ हज़ार घटाओ जल्दी से, तब यहाँ पे माइनस करके बताओ कितना। एक भैया कैलकुलेटर हमको दे दो, अरे भाई कैलकुलेटर दे दो मालिक। Two lakh eighty eight thousand minus one lakh sixty thousand, क्या है यार। हम्म, अभी कुछ देर पहले और भी कुछ कहे थे। Two lakh twenty eight thousand यहाँ आ गया, ठीक। अब इसको जोड़ो, three lakh sixty thousand plus two eight eight triple zero plus eight lakh forty thousand, इधर आ जाएगा आपका चौदह लाख अट्ठासी हज़ार, इधर भी उतना ही आएगा चौदह लाख अट्ठासी हज़ार। अब इन दोनों को जोड़ो, बाईस हज़ार।
क्या कैलकुलेटर है यार, बाईस हज़ार प्लस अठारह हज़ार, यहाँ आ गया चालीस हज़ार। अब जैसे ही हमने इसको चालीस हज़ार से माइनस किया चौदह लाख अठासी हज़ार को, तो बैलेंस कितना आ गया, चौदह लाख अड़तालीस हज़ार। आ गया कि नहीं आ गया? कहाँ पाँच मिनट पहले ये सवाल हमारे समझ में नहीं आ रहा था और कहाँ पाँच मिनट बाद अब ये हमको आने लगा। देख रहे हो क्वेश्चन। अब यहाँ पे क्या करें सर, अब यहाँ पे क्या करें, कुछ नहीं करो यार, अब खाली पोस्ट करो और क्या करोगे। सबसे पहले यहाँ पे ड्राइंग लिखो, सबसे पहले क्या लिखो यहाँ पे, ड्राइंग। तो ड्राइंग यहाँ कितना, पहले वाले का बताओ, अ, ये एक्स है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा बेटा कितना, चालीस हज़ार गुणे बारह, जल्दी से करो, चालीस हज़ार गुणे बारह, चार लाख अस्सी हज़ार। इसका ड्राइंग कितना आ गया, चार लाख अस्सी हज़ार। फिर जेड वाले का बताओ, एक लाख बीस हज़ार गुणे चार, यहाँ पे कितना आ गया, इसका भी चार लाख अस्सी हज़ार। ठीक, अच्छा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमने निकाल ही लिया है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हमने निकाल ही लिया है, कितना, बाईस हज़ार है ना, कितना निकाल लिया है, बाईस हज़ार। और दूसरे के वाले का कितना है वो, दूसरे के वाले का भी बता दो, अठारह हज़ार। ठीक है, ये भी निकल आया हमारा। ठीक, अब उसके बाद, उसके बाद अब देखो सैलरी दी गई है यहाँ पे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, और भी क्या था, profit, profit and loss appropriation. ठीक है भैया, ठीक है, कैपिटल क्या हमें दिया है, कैपिटल नहीं दिया है। अब क्या करें सर, अरे यार एक बात बताओ, क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से हम कैपिटल पता कर सकते हैं कि नहीं पता कर सकते हैं? कैसे पता करेंगे बताऊं? देखो कैपिटल कितना, एक लाख साठ हज़ार है, कहो हाँ, तो एक लाख साठ हज़ार ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है। फॉर्मूला क्या होता है, capital into rate upon hundred into month upon twelve, यही तो फॉर्मूला होता है, पक्का ना। तो अब इसी फॉर्मूले पे पुट करो, कैपिटल हमको पता नहीं लेकिन रेट पता है। रेट क्या परसेंट है, रेट है आपका आठ परसेंट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आठ बटे सौ, और यहाँ पे बेटा बारह बटे बारह हो तो कट ही जाएगा, छोड़ दो। एक काम करो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, यानी एक लाख साठ हज़ार गुणे सौ भागे क्या आठ, क्या हमारा कैपिटल बैलेंस आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो यहाँ पे कितना आ गया, एक लाख साठ हज़ार बीस लाख आएगा। ठीक है, यहाँ पे कितना आ गया आपका, बीस लाख। उसी तरीके से इसका भी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो समझ में आ गया कि नहीं आ गया बेटा? समझ में आ गया ना? बस और क्या चाहिए, घर द्वार बाकी हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? थोड़ा सा दिमाग लगाइए, अपने आप आ जाएगा। अब अब क्यों हम भरें, तो कुछ चीज़ें आप ही भरिए। एक लाख साठ हज़ार नहीं भैया, सोलह लाख आएगा, ठीक है। अब बाकी ये वाला भी क्वेश्चन आपके लिए क्या है, होमवर्क। अरे होमवर्क क्या, ये आंसर है यार, जब आदमी हो इसको भी होमवर्क लोगे हैं अब यार। ये देखो जो है निकाले अभी, ठीक, ये देखो जो कैलकुलेशन हम बता रहे थे, है ना, देखो, ठीक है। तो इसी के साथ आपका ये वाला टॉपिक भी यही, ये वाला यूनिट भी यहीं पे क्या होता है आपका, ये देखिए आ गया कि नहीं आ गया, देखो, ठीक, तो ठीक है, चलो फिर इसी के साथ आपका ये टॉपिक भी यहीं पे क्या होता है, समाप्त होता है। और अब क्या करें सर, अब कुछ ना करो बेटा, कल का वेट करो, कल हम लोग अगले टॉपिक यानी गुडविल को क्या करेंगे, फॉलो करेंगे, यानी गुडविल वाला चैप्टर आपको पढ़ाएंगे। आशा करते हैं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। फिर भी कोई दिक्कत हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आपको नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए या फिर डायरेक्टली आप हमें कॉल कर लीजिए। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। जय भोलेनाथ।